नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Vivo T one forty four W versus Samsung Galaxy F twenty three five G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो T one forty four W में six point three three inch जबकि Galaxy F twenty three five G में six point five two inch की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो T one forty four W में टू पॉइंट नाइन इंच जबकि Galaxy F twenty three five G में थ्री पॉइंट ज़ीरो थ्री इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो T one forty four W में एक सौ बयासी ग्राम्स जबकि Galaxy F twenty three five G में एक सौ अट्ठानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि T one forty four W से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो T one forty four W में A M O L E D जबकि Galaxy F twenty three five G में T F T की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो T one forty four W में six point four four inches जबकि Galaxy F twenty three five G में सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस मिलती है। Display resolution T one forty four W में ten eighty by two thousand four hundred और Galaxy F twenty three five G में ten eighty by two thousand four hundred eight मिलता है। Screen to body ratio T one forty four W में चौरासी दशमलव चार नौ प्रतिशत जबकि Galaxy F twenty three five G में बयासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी I density की तो T one forty four W में चार सौ नौ पिक्सेल प्रति इंच जबकि Galaxy F twenty three five G में चार सौ पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो T one forty four W में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, मैक्रो कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Galaxy F twenty three five G की बात करें तो इसमें भी हमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो T one forty four watt में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Galaxy F twenty three five G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो T one forty four watt में Adreno six hundred ten जबकि Galaxy F twenty three five G में Adreno six hundred nineteen मिलता है। चिपसेट की बात करें तो T one forty four watt में Qualcomm Snapdragon six hundred eighty और Galaxy F twenty three five G में Qualcomm Snapdragon seven hundred fifty G मिलता है। बात करें रैम की तो T one forty four watt में तीन वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट, छह गीगाबाइट, आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि Galaxy F twenty three five G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट, छह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो T one forty four watt में तीन वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट, एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट, एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है, जबकि Galaxy F twenty three five G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट, एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we twelve देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो T one forty four watt में तीन कलर्स जबकि Galaxy F twenty three five G में दो कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो T one forty four watt में तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि चार गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस, छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Galaxy F twenty three five G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि चार गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Vivo T one forty four watt में सात फ़ायदे और छः नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy F twenty three five G की तो उसमें सात फ़ायदे और सात नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में T one forty four watt आगे है। मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में Galaxy F twenty three five G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme nine Pro five G है, दूसरा Xiaomi Redmi ten A है, तीसरा Oppo A sixteen K है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y two eight T है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।